हाय फ्रेंड्स, मैं शेयर करने जा रहे हैं steam egg curry. बहुत ही टेस्टी और एकदम अनोखी रेसिपी है। इस egg curry को ना तो आपने पहले कभी बनाए होंगे, ना तो खाए होंगे। एक बार इस नए तरीके से बनी हुई egg curry को बना के देखिए, घर में हर कोई आपके तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो आइए फ्रेंड, देर ना करते हुए रेसिपी देख लेते हैं। चार पीस उबला हुआ अंडा लिए हैं। अंडा को हल्का हल्का कट लगा लेंगे, जिससे कि मसाले का जो फ्लेवर है वो अंडे के अंदर तक चला जाए। इस तरीके से सारे अंडे को कट लगा लेंगे। सारे अंडे को कट लगा लिए हैं। अब एक पैन के अंदर ऐड कर देंगे चार पीस सूखा लाल मिर्च। मिर्ची को दो मिनट के लिए हल्का रोस्ट कर लेंगे। मिर्ची को भूनते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून भर के सरसों के तेल। एक टेबलस्पून भर के चना दाल लिए हैं, ऐड कर देंगे चना दाल। ऐड कर देंगे एक टीस्पून भर के जीरा। सारे मसाले को एक साथ मिक्स करते हुए तब तक भुनेंगे जब तक चना दाल का कलर हल्का चेंज ना हो जाए। चना दाल का कलर हल्का चेंज हो गए हैं। अब ऐड कर देंगे लंबाई में कटी हुई एक छोटे साइज के प्याज। प्याज के साथ साथ ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज के कटी हुई टमाटर। गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए मसाले को भुनेंगे, जिससे कि प्याज और टमाटर के अंदर एक स्मोकी फ्लेवर आ जाए। मसाले के हिसाब से ऐड कर देंगे नमक। नमक डालने से प्याज और टमाटर जो है जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। थोड़ी देर भुनने के बाद प्याज और टमाटर जो है देखिए एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं। अब मसाले को पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। मसाले ठंडा होने के बाद एक मिक्सर जार के अंदर डाल लिए हैं। अब मसाले का एक पेस्ट बनाएंगे। मसाले को हल्का दरदरा सा पीस लिए हैं मैंने। मसाले का एकदम फाइन पेस्ट ना बनाएं, मसाले के अंदर हल्का दरदरापन रहनी चाहिए। अब सारे मसाले को डाल देंगे एक स्टील के Tiffin Box के अंदर।
मिक्सर जार के अंदर अभी भी ढेर सारे मसाले लगे हुए हैं। मिक्सर जार के अंदर एक कटोरी पानी डाल के मसाले को अच्छे से धो लिए हैं। अब इस मसाला पानी को ऐड कर देंगे Tiffin Box के अंदर। पानी के साथ मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले का थिकनेस देखिए, इस तरीके का होनी चाहिए, इससे ज़्यादा पतला ना बनाएं। एक मीडियम साइज के आलू को एकदम पतले पतले पीसेस में काट लिए हैं। इस तरीके से काटने से आलू जो है बहुत जल्द सॉफ्ट हो जाते हैं। अब सारे आलू को ऐड कर देंगे Tiffin Box के अंदर। आलू के साथ साथ ऐड कर देंगे ग्रेवी के हिसाब से नमक। ग्रेवी के साथ आलू और नमक को अच्छे से मिक्स करने के बाद ऐड कर देंगे बॉईल किया हुआ अंडा। हर एक अंडे के ऊपर ग्रेवी को इस तरीके से डाल देंगे, जिससे कि अंडे के अंदर तक ग्रेवी जो है वो अच्छे से चला जाए। ऐड कर देंगे मुट्ठी भर कटी हुई हरा धनिया। हल्के हाथों से ग्रेवी के साथ धनिया को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, वरना सारे अंडे जो है वो टूट जाएंगे। Tiffin Box एकदम रेडी हो चुके हैं। अब Tiffin Box के ढक्कन को अच्छे से बंद कर देंगे। कढ़ाई के अंदर डाल दिए हैं एक गिलास पानी। अब पानी के अंदर बॉयल आने देंगे। पानी के अंदर बॉयल आ चुके हैं। अब ऐड कर देंगे Tiffin Box. Tiffin Box डालते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखिए, Tiffin Box के आधा तक पानी होनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा पानी होगा तो Tiffin Box के अंदर पानी चला जाएगा। Tiffin Box डालने के बाद गैस की फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे। ढक के स्लो फ्लेम पर एक घंटे के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। पकते हुए एक घंटा हो चुके हैं। अब ढक्कन हटाएंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं मैंने। अब Tiffin Box को ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही बाहर निकालेंगे। Tiffin Box ठंडा हो चुके हैं। अब Tiffin Box को बाहर निकाल लेंगे। अब Tiffin Box के ढक्कन हटा लेते हैं।
ग्रेवी के साथ अंडा और आलू को मिक्स करने के बाद एक बार चेक कर लेते हैं आलू ठीक से पक चुके हैं कि नहीं। आलू जो है देखिए कितने अच्छे से पक चुके हैं। गर्मा गर्म चावल के साथ इस अंडा करी को खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। एक बार इस तरीके से बनी हुई steam egg curry को घर में ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके steam egg curry के रेसिपी कैसे बने हैं। खाइए, खिलाइए और एंजॉय कीजिए। Thanks for watching.